आप सभी लोग का नमस्कार मैं सुमेज जैसुगा लेक्ट्रिकल एंड एलेक्रोनिक्स इंजिनियर आज आपके सामने है 15 तरह की स्मॉल स्पॉट लाइट्स इन सभी लाइट्स को हम टेस्ट करेंगे और हमारे पस दोनों तरह की लाइट्स यहाँ पे मौजूद हैं एक जो क क्या बातों का ध्यान रखना है cut-out size देखना है depth of the light देखना है driver का size देखना है उसका focus देखना है directional चाहिए distributed light चाहिए या फिर आपको color कौन सा चाहिए light का या फिर आपको body का design कैसा चाहिए कौन से color की body चाहिए आपको surface small spotlights के अंदर आपको light की thickness देखनी है size देखना है design और again focus of the light देखना है बाकी वोई color of light और body color देखना है तो इन बातों का ध्यान रखना खरीदने से पहले यही सारी बाते मैं आपको right side पे लिख कर देता रहूंगा हर light के बारे में तो यह सबसे पहले हमारे पास 1 watt की small spotlight मौजूद है उसका focus देख लीजे इसके अंदर आपक इसका जो color है वो आप देख सकते हो warm white से थोड़ा सा yellowish की tone पर आपको मिलेगा जितनी भी copper finish में आती है इनका tone थोड़ा सा yellowish चला जाता है और again अब यहाँ पर देखें next मेरे पर 2 watt की light है इसका focus भी आप देख लीजे एक बार मैं आपको दिखा दिता हूं तो इसका focus थोड कौन सी light लेनी है कौन सी नहीं लेनी है यह वाला जो design है यह अक्सर आपको brands में मिलेगा अच्छे खासे brands में आपको यह वाला design मिल जाएगा Panasonic, Philips, Hevels वगेरा, Siska में सब में मिल जाएगा यह वाला design इसका lens बड़ा प्यारा है इसका focus आप देखें कितना सुन्दर आता है मैंने green color का और warm white color को दोनों को यहाँ पर test करके देखा है वो आपकी screen पर है Siska ने अपना lens एक बिलकुली अलग तरीके का लगाया है इसका focus बहुती different तरीके का आता है और बहुती प्यारा लगता है यहाँ पर मेरे पास 2 watt की यह light है और blue color में मैंने test करकर यहाँ पर देखा सकते हैं इसको मैं लगाने का तरीका आपको समझा देता हूँ आपको जो front cover है इसे निकालना है अंदर की तरफ जो glass लगा है यह भी tempered है तो यह तूटेगा नहीं तो यहाँ पर दो जगा आप देख सकते हो ना page लगाने की जगा है तो यहाँ पर page लगा दो front cover लगा दो light क distribution आपके सामने है तो focused भी है और बहुत फैल भी real light ठीक है तो outdoor purpose में भी इस्तमाल कर सकते हो waterproof light है वो मेरे पास black body में थी यहाँ पर आपके पास copper body में भी same light है इन सब की details आपकी screen पर लगातार आ रही है वो आप साथ साथ देखते रहो और यह वीडियो में pronics lighting and electricals noida से shoot कर अगर आसपास रहते हो तो हमें visit भी कर सकते हो ठीक है तो यह light अब मेरे पास 3 watt की है HPL के अंदर ठीक है तो इसके अंदर भी आपको external driver नहीं लगाना है और light का focus बहुत ही प्यारा इसके अंदर आता है अगर आपको directional light से यह बहुत ही focused light से यह तो आप 3 watt के अंदर यह भी ल लगा सकते हो यह बहुत ही सस्ते में market में मिल जाती है और इसका distribution light का ज्यादा रहता है बड़ effect इतना प्यारा देखने में नहीं मिला मुझे next मेरे पास है Jupiter की 5 watt की light इसका आप एक बार हम इसे test करेंगे मैं आपको बता दूँ कि इन सभी lights को आप नीचे description में जो links दे रखे आप विजिट भी कर सकते हो और all over India हम deliver भी करते हैं तो आप हमसे भी मंगवा सकते हो ठीक है तो यह 5 watt की light मैंने test कर ली अब यह वाला design बड़ा common आजकल आ रहा है brands के इंदर मैं देख रहा हूं मैंने Panasonic C&S में बेचा भी है इसे तो इस तरह के light में आपको दो page लगाने होत संदर लगता है इस तरह की light पे अब यह टेबल वाली light आती है जो पंदरा डिगरी पर आप इसे टेल्ट कर सकते हो और यह अकसर आपको Panasonic में मिल जाएगी हैवल्स में मिल जाएगी सिसका में मिल जाएगी और आपको फिलिप्स में बहुत commonly मिल जाएगी और बहुत ही संद लगती है यह light 5 watt की है directional light है 40 degree के angle पे light मिलती है बहुत ही संदर लगती है महंगी भी पढ़ती है पर संदर ता बहुत ही जादा बढ़ जाएगी इस light को लगाने से जो भी object आप उसके नीचे रख्योंगे अब यह जुपिटर की प्रोफाइल light है अगर आपको पूरे में distributed light चाहिए तो यह बहुत ही under cabinet light के purpose के लिए भी बहुत ही अच्छे तरीके साब इसे इस्तेमाल कर सकते हो यह जो क्री की light है यह भी आप लगा सकते हो यह 1 watt 2 watt मेरे पास यह 2 watt की है जितने आप इसके panels बढ़ाते जाओगे उतनी एक एक वाट इसका बढ़ता जाएगा तो यहा पर लगा सकते हो या फिर अपने किसी retail store वगेरा पर कोई products को highlight करने के लिए लगा सकते हो आज के लिए बहुत designer TV panels बन रहे हैं वहां लगा सकते हो बातरूम में आप देख सकते हो किस तरीके से इन छोटी spotlights का इस्तमाल आप कर सकते हो अपने study table पर work bench पर आप इसका इसका इ यह वीडियो मैंने प्रानिक्स लाइटिंग इलेक्रिकल स्नॉइडा से शूट की तो आप विजट करिए हमें या फिर आप हमसे भी order कर सकते हो नीचे description से भी आप online link से order कर सकते हो मिलते हैं अब next वीडियो में bye and take care